नमस्कार आदाब, न्यूज़ क्लिक के डेली राउंडअप में आपका स्वागत है। आइए नजर डालते हैं आज की मुख्य सुर्खियों पर। कृषि कानूनों पर सीमित समय के लिए रोक, किसान देंगे 22 जनवरी को जवाब। सुप्रीम कोर्ट ने कमेटी सदस्यों की आलोचना पर जताई नाराजगी, ट्रैक्टर रैली की तैयारियां। क्यों उठ रहे हैं भारत बायोटेक की कोवैक्सीन के इस्तेमाल पर सवाल। और आखिर में कोरोना अपडेट, देश में एक्टिव मामलों की संख्या घटकर 2 लाख से नीचे आई। कृषि कानूनों पर विज्ञान भवन में किसान संगठन और सरकार के बीच बातचीत का 10वां दौर आज शाम को खत्म हो गया। बातचीत में सरकार की तरफ से कृषि बिलों को अगले 1 से 1.5 साल तक स्थगित करने का प्रस्ताव आया है। हालांकि किसानों ने इन बिलों को वापस लेने की अपनी मांग को सरकार के सामने फिर से दोहराया। ऑल इंडिया किसान सभा संगठन के महासचिव हनन मोहल्ला ने प्रेस कॉन्फ्रेंस, अ, प्रेस से बातचीत में कहा कि सरकार कोर्ट में एक एफिडेविट लाने के लिए तैयार हो गई है, जो कि इन बिलों को अगले, अ, 1.5 साल तक स्थगित कर देगा। इसके अलावा बैठक में एमएसपी पर भी चर्चा हुई। सरकार ने कहा कि वह एक कमेटी बनाएगी जो कि इन तीनों कानूनों और एमएसपी पर विचार विमर्श कर भविष्य तय करेगी। किसान संगठन इस, अ, इस प्रस्ताव पर चर्चा करके सरकार को 22 जनवरी तक अपना जवाब दे देंगे। सरकार और किसानों के बीच अगली बैठक 22 जनवरी को तय है। हमारी दूसरी खबर भी किसान आंदोलन से जुड़ी हुई है। किसानों की 26 जनवरी को होने वाली ट्रैक्टर रैली को लेकर दिल्ली पुलिस की याचिका पर सुनवाई करते हुए सुप्रीम कोर्ट ने दोहराया कि किसानों को दिल्ली में ट्रैक्टर रैली का फैसला दिल्ली पुलिस का ही है। कोर्ट इस मामले में कोई आदेश नहीं देगा, ये मामला दिल्ली पुलिस का है। वहीं किसानों की तरफ से प्रस्तुत हुए प्रशांत भूषण ने कहा कि किसान ट्रैक्टर रैली के साथ गणतंत्र दिवस मनाना चाहते हैं और उनका शांति भंग करने का कोई इरादा नहीं है। इसी बीच 26 जनवरी को होने वाली ट्रैक्टर परेड को लेकर पुलिस और किसानों के बीच कल मुलाकात हुई, जिसमें पुलिस ने किसान संगठनों से केवल दिल्ली के बॉर्डर पर ही रैली निकालने की सलाह दी, जिसे, अ, किसानों ने, अ, मानने से इनकार कर दिया। गौरतलब है कि किसान संगठनों ने घोषणा की है कि हजारों किसान 26 जनवरी को राष्ट्रीय राजधानी की आउटर रिंग रोड पर ट्रैक्टर रैली निकालेंगे। इसी मामले पर आज चर्चा के दौरान सुप्रीम कोर्ट द्वारा गठित की गई कमेटी, अ, का भी जिक्र हुआ। किसान महापंचायत संगठन के वकील, अ, ने एक याचिका दायर करते हुए ये मांग की है कि कोर्ट द्वारा बनाई गई कमेटी का पुनर्गठन किया जाए। उनका कहना था कि कमेटी के सदस्य पहले ही किसान बिलों के समर्थन में अपना मत जाहिर कर चुके हैं, जिस पर शीर्ष अदालत ने गठित कमेटी के सदस्यों की आलोचना पर खेद जताया। आपको ये बता दें कि 4 सदस्यों की इस कमेटी से भारतीय किसान सभा के अध्यक्ष भूपिंदर मान अपने आप को अलग कर चुके हैं। दूसरी तरफ अगर बॉर्डर पर बैठे किसान संगठनों की बात करें तो वह पहले ही कमेटी के सामने पेश होने से इनकार कर चुके हैं। आइए आपको ले चलते हैं राजस्थान हरियाणा बॉर्डर पर, जहां हमने किसानों से उनकी 26 जनवरी को होने वाली ट्रैक्टर रैली की तैयारियों पर बात की।
26 तारीख की तैयारी हमारी पूर्णतया तैयार होने लग रही है। कल से हमारे सैकड़ों की संख्या में ट्रैक्टर हर हर स्टेट से आसपास की जो स्टेट है उनसे आने शुरू हो जाएंगे। मैं ये कह सकता हूँ क्योंकि मैं हरियाणा से संबंध रखता हूँ, हरियाणा के कम से कम ढाई तीन हज़ार ट्रैक्टर इस इस क्षेत्र यहाँ पहुँचेंगे। और अगर आप टोटल देखेंगे सभी बॉर्डरों के ऊपर तो हरियाणा के कम से कम चालीस हज़ार ट्रैक्टर हरियाणा सारे बॉर्डर सभी बॉर्डरों पर पहुँचेंगे।
अभी ऐसा है कि गांव-गांव में इस 26 तारीख को ट्रैक्टर परेड की तैयारी हो रही है। कल ही आपने देखा होगा कि 700-800 ट्रैक्टर सीकर में पूरा मार्च किया है, 12 गांवों से होते हुए सीकर शहर में आकर के जिला कलेक्टर को दिया है। वैसे ही मांडेता पंद्रह बीस गांवों में 200 से ज़्यादा ट्रैक्टरों ने मार्च किया है। इसी तरह से नागौर के डीडवाना तहसील में 500 ट्रैक्टरों ने मार्च किया है और हर कलेक्टर को, एसडीएम को ज्ञापन दिया है। अगर सरकार 26 तारीख से पहले किसानों की मांगों को नहीं मानेगी तो दिल्ली में गणतंत्र दिवस 26 जनवरी को किसानों का ट्रैक्टर परेड होगा। वो अभी पुलिस कमिश्नर, डिप्टी कमिश्नर आके किसान नेताओं से, मोर्चे के, संयुक्त मोर्चे के नेताओं से वार्ता भी की है।
हम लोगों ने ये तय किया है, महाराष्ट्र के वन थाउजेंड ट्राइबल और किसान मिला के महिला किसान यहाँ पर आई हुई है। हमने हमारी तैयारी की हुई है कि जिस तरह का ट्राइबल का कल्चर है और महाराष्ट्र की किसानी का कल्चर है, उसकी झांकियाँ तैयार करेंगे। हमारे यहाँ हम लोग ट्रैक्टर भी आ, बोल रहे हैं राजस्थान के साथियों को, हरियाणा के साथियों को कि हम तो ट्रेन से आए हैं तो आप ट्रैक्टर हमें दीजिए, और उसको ये करते हुए हम लोग हमारी झांकियाँ बनाएंगे और उस झांकियाँ बना के हम लोग दिल्ली के तरफ कूच करेंगे।
तो अगर 26 को सरकार नहीं मानती है तो भी आप लोग क्या यही रहेंगे, क्या प्लान है?
हाँ, हम लोग ये आंदोलन तो चला रहे, चलता रहेगा। ये 26 जिस तरह का माहौल बनाया है देश में कि 26 इसका एंड है या आखिरी है, बिल्कुल नहीं। हम लोग तो 2024 की तैयारी करके आए हैं।
24 तारीख को हमारा दूसरा जो पार्ट है वो लोग आ जाएंगे इधर। आ, तो अभी जो जितना भी इधर है उसमें से कुछ लोग रुक के बाकी वापस जाएंगे और 24 तारीख को जो नया टीम ज्वाइन करेंगे वो लोग मार्च में शामिल होंगे।
कितने करीब लोग होंगे उसमें?
सेकंड कंटिजेंट आते हो तीन सौ के करीब लोग आएंगे। कुल मिला के 400 लोग रहेगा ही रहेगा इधर।
बीस की तैयारी के लिए जैसा आप देख रहे हैं कि ये ऐसा मोर्चा है जहां हर राज्य से किसान आ रहे हैं। एक तो वो एक तैयारी का पार्ट है, चाहे केरल है, कर्नाटका है, आंध्र प्रदेश है, उड़ीसा है, गुजरात है, महाराष्ट्र है, लगातार ये मोर्चा यहाँ है जहाँ विभिन्न राज्यों की हिस्सेदारी इसमें बढ़ रही है। और जहाँ तक राजस्थान और हरियाणा का सवाल है, हमने 26 तारीख की तैयारी के लिए विशेष रूप से राजस्थान के अंदर ट्रैक्टर मार्च का आयोजन किया है, जो हर दिन सैकड़ों की संख्या में हमारे किसान साथी ट्रैक्टर लेकर प्रत्येक गांव से निकल रहे हैं और अलग-अलग ग्रुप बनाए हमने, वो जन चेतना पैदा करने का काम कर रहे हैं। और वो कैंपेनिंग इतनी गजब की है कि शायद ही राजस्थान का ऐसा कोई गांव बचे जहां ऐसे आयोजन नहीं हो। हमें उम्मीद है कि जिस तरह का माहौल राजस्थान के अंदर, चूंकि 11 तारीख को पंचायत राज संस्थाओं के चुनाव थे, हम यहाँ 13 तारीख को आए, लेकिन 13 के बाद लगातार कैंपेनिंग राजस्थान के अंदर हो रही है और आने वाली 26 तारीख को बहुत शानदार तरीके से भारी संख्या में महिला किसान जो ट्रैक्टर चलाना सीख रही है वो भी आएगी और हमारे किसान भी आएंगे। और मैं समझता हूँ कि यह अभूतपूर्व और ऐतिहासिक आंदोलन शायद भारत की आज़ादी के बाद ये पहला आंदोलन है। और सौभाग्य से कि 26 जनवरी गणतंत्र दिवस भी है, उस दिन एक तरफ हमारे, अ, सैनिक परेड करेंगे और दूसरी तरफ हमारे किसान परेड करेंगे।
यहाँ महिलाओं की काफ़ी संख्या में है और हमारे राजस्थान से और खूब सारी महिलाएं आएंगी। 26 जनवरी को हम ट्रैक्टर लेके दिल्ली में प्रवेश करेंगे। ये मोदी नहीं मानेगा तब तक यहीं पर डटे रहेंगे।
देश भर में कोरोना टीकाकरण की शुरुआत बीते 16 जनवरी से शुरू हो चुकी है, लेकिन इन सबके बीच भारत बायोटेक द्वारा तैयार की गई कोरोना की दवाई कोवैक्सीन के आपातकालीन इस्तेमाल की अनुमति पर कई सवाल खड़े हो रहे हैं, क्योंकि अभी भी इस वैक्सीन के थर्ड फेज के ट्रायल की स्टडी चल रही है। इन्हीं सब मुद्दों पर न्यूज़ क्लिक के editor in chief Prabir Purkayastha ने जाने माने वैज्ञानिक सत्यजीत रथ से बातचीत की है। आइए देखते हैं।
इसमें सेफ्टी और जो उसका इम्यूनोजेनेसिटी जिसको कहते हैं, एंटीबॉडी हमारे शरीर में पैदा होने का, इस पे शक नहीं करना चाहिए। फेज वन, फेज टू ट्रायल्स पे देखी जाती है। तो स्टेज थ्री ट्रायल्स एफिकेसी का प्रमाण है, कितना कंट्रोल कर रहा है या नहीं, जो वैक्सीनेटेड है, जिनको वैक्सीन नहीं दिया गया है, उनमें क्या फर्क है वो नजर आता है। और ये सही है कि ये फेज थ्री ट्रायल जो होना चाहिए था वो शुरू हो गया है। कोवैक्सीन की फेज थ्री ट्रायल्स इस वक्त चल रहा है, उसकी डेटा, प्रिलिमिनरी डेटा जिसके आधार पे इमरजेंसी यूज की, अ, आप परमिशन दे सकते हैं, उसकी एक डेढ़ महीने की सिर्फ वक्त, अ, चाहिए था। और क्योंकि हमारे यहाँ इस वक्त नंबर्स कम हो रहे हैं तो हम इतना जल्दबाजी में इसको करने का हेल्थ, पब्लिक हेल्थ का कोई इस पे लगता है कि, अ, कोई सोच इसमें रही, बल्कि आप जो कह रहे हैं कि वैक्सीन नेशनलिज्म की सोच कि हम भी दिखाते हैं, हम भी बाहुबली है, हम भी वैक्सीन बनाए हैं, दूसरों की अपेक्षा हम भी तेजी से बनाए हैं, एटसेट्रा एटसेट्रा, इस तरह की चीजें दिखती है। तो क्या आपको नहीं लगता कि हमें एक डेढ़ महीना अगर रुकते डेटा मिलने से, एफिकेसी इसकी प्रमाण होने से, तो इससे फर्क पड़ता? क्योंकि हर्षवर्धन साहब ने, हमारे हेल्थ मिनिस्टर है, उन्होंने डॉक्टर भी है, उन्होंने भी ये कहा है कि एफिकेसी दोनों का बराबर है, पर एफिकेसी बराबर होने के प्रमाण तो फेज थ्री ट्रायल्स का डेटा है जो हमारे पास इस वक्त नहीं है।
बिल्कुल सही कहा आपने। मैं तो यहाँ तक कहूँगा कि या तो पहले पहले नतीजे आने तक रुकते, जो चंद ही हफ्तों में आने वाले हैं जैसे कि आप कह रहे हैं, या तो मैं याद दिलाऊं आपको दर्शकों को कि भारत बायोटेक के डॉक्टर कृष्णा एल्ला ने सुना है, कहा था कि भैया बगैर एफिकेसी दिखाए हुए पहले भी वैक्सीन्स को अप्रूवल और इजाजत मिली है, ये कोई पहली बार नहीं हो रहा। सच्चाई उसमें कितनी है वो बात अलग रखिएगा, लेकिन अगर यूँ करना था, अगर बगैर उपयोगिता नापे, असरदारी नापने के पहले ही अगर आपने इजाजत देनी थी तो कहते, भारत की जनता से कहते कि जरूरत है वैक्सीन्स की, इस वैक्सीन का इस्तेमाल फेज वन, फेज टू ट्रायल के नतीजों के आधार पर हम क्लिनिकल ट्रायल मोड में देश भर में शुरू करना चाह रहे हैं, इसलिए कि महामारी का वक्त है, उसके खिलाफ जो कोई संसाधन मिले वो बड़े काम के होंगे। हम जनता से आवाहन करते हैं कि इस एफर्ट में, इस काम में जनता हमारा साथ दे और अपने आप को स्वयंसेवक मानकर इसमें शिरकत करें। जनता को बालिग समझिए, जनता को जानकारी दीजिए, जनता को अपने निर्णय स्वेच्छा से पूरी जानबूझ के साथ देने लेने दीजिए।
वॉलंटियर
इसे जनतांत्रिक प्रशासन कहते हैं।
इसे जनता
ये करते तो आपको हमें कोई मुसीबत नहीं होती।
जनतांत्रिक, पारदर्शी और एक जनवादी सरकार की ये नियत होनी चाहिए, न कि थोपने की। और इसके बाद कहते हैं कि इन्फॉर्म्ड कंसेंट के जगह पर ज़बरदस्त ज़बरदस्ती कंसेंट लेने की बात इस वक्त हो रही है। नौकरी नहीं रहेगी, तनख्वाह नहीं मिलेगी, वगैरह वगैरह बातें आ रही है। और ये तो साफ है कि ये वैक्सीन लीजिए नहीं तो नहीं मिलेगा, ये तो कहा जा रहा है। आखिरी बात पे मैं आ रहा हूँ सत्यजीत, यह अगर सवाल है कि वैक्सीन सेफ है नहीं है, तो क्या आप और हमें इस वैक्सीन में वैक्सीन लेना चाहिए? आपका क्या इस पे मत है? क्योंकि हमारी इस बातचीत से लोगों को न लगे कि वैक्सीन शायद लेना ही नहीं चाहिए, ये हम कह रहे हैं।
जी जी।
हमारा सरकारी प्रक्रियाओं से बहस है, हमारा बहस वैक्सीन से नहीं है। तो ये आपके क्या
तो प्रबीर, जो ये सवाल मुझे बार-बार पूछा जाता है, मैं जो हर वक्त जवाब देता हूं वो यहां भी देता हूं। अगर मुझे आज अभी कोवैक्सीन मेरा नंबर आया और मुझे कोवैक्सीन मिला और मुझे कहा गया कि कंसेंट फॉर्म पे इजाजत के पर्चे पर दस्तखत कीजिएगा और वैक्सीन लीजिएगा, मैं ले लूंगा, मैं दस्तखत करूंगा, मैं ले लूंगा और मैं मेरा स्वातंत्र्य सरकार के प्रशासनिक रवैये पर टीका करने का अबाधित रखूंगा, क्योंकि सवाल वैक्सीन के सेफ्टी को लेकर नहीं है, सवाल सरकार के प्रशासनिक रवैये पर है।
सरकार पॉलिसी के ऊपर है, न कि वैक्सीन हमें या आपको लेना चाहिए नहीं, क्योंकि आप हमारे साथ रहे हैं कई बार इस तरह की बातचीत में, तो मैं भी आपके से साथ सहमति प्रकट करता हूं कि मैं भी वैक्सीन ले लूंगा।
जी बिल्कुल।
और जो लोग सोचते हैं कि शायद एडवर्स रिएक्शन होता है, उनको समझना चाहिए कि अगर इस पैमाने पर टीका दी जाती है, वैक्सीनेशन होती है, तो एक्सीडेंट कहिए, कोइंसिडेंस कहिए, कुछ लोगों का जो दूसरी बीमारी है वो निकल के आ सकता है उस वक्त। ये वैक्सीन के वजह से नहीं, एक कोइंसिडेंस के रूप में होता है। और हर बड़े वैक्सीन की जो प्रक्रिया होती है इसमें ज़रूर ये चीज़ें होती है। तो ये आप सड़क क्रॉस करते एक्सीडेंट हो सकता है, तो उसको आप नहीं कहेंगे इसीलिए हम सड़क नहीं क्रॉस करेंगे। तो ये चीज़ अलग चीज़ है और इसीलिए इस वहम में ना पड़े कि शायद वैक्सीन की वजह से ये सब हो रहा है। बड़े वैक्सीन जब इस्तेमाल होता है बड़े पैमाने पे, ये तो चीज़ें आपको समझना पड़ेगा कि ये स्वाभाविक है कि कुछ और भी चीज़ें साथ-साथ हो सकता है जिससे वैक्सीन से कोई रिलेशन नहीं है, कोई संबंध नहीं रखता।
केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा आज बुधवार 20 जनवरी को जारी आंकड़ों के अनुसार देश में आज सात महीने बाद तेरह नए मामले सामने आए हैं। इसके अलावा कोरोना से एक सौ बासठ मरीजों की मौत हुई है। साथ ही साथ ही इसी बीच देश भर में कोरोना से पीड़ित 16,988 मरीजों को ठीक किया जा चुका है और कुल एक्टिव मामलों में 3,327 मामले कम हुए हैं। आईसीएमआर द्वारा जारी आंकड़ों के अनुसार अब तक 18 करोड़ पिचासी लाख सड़सठ हज़ार नौ सौ सैंतालीस सैंपल्स की जांच की गई है, जिनमें से सात लाख चौंसठ हज़ार एक सौ बीस सैंपल्स की जांच बीते 24 घंटों में हुई है। साथ ही देश में अब तक छः लाख चौहत्तर हज़ार आठ सौ पैंतीस वैक्सीन लगाई जा चुकी हैं, जिनमें से दो लाख बीस हज़ार सात सौ छियासी वैक्सीन पिछले 24 घंटों में लगाई गई है। आज के डेली राउंडअप में बस इतना ही। हमारी खबरों को विस्तार से पढ़ने के लिए आप हमारी वेबसाइट पर जा सकते हैं। हमें फेसबुक, ट्विटर और इंस्टाग्राम पर फॉलो करें और साथ ही यूट्यूब पर सब्सक्राइब करें। न्यूज़ क्लिक देखने के लिए शुक्रिया।